इस कहानी की शुरुआत में हमें डस्टी कोपोपर नाम के एक प्लेन को दिखाया जाता है, जो प्रोपास जंक्शन में अपने दोस्तों के साथ रहता है और एक रेसर बनना चाहता है, इसीलिए वो दिन रात रेसिंग के सपने देखता है, लेकिन वो असल में एक दवाई छिड़कू होता है, जो लेड बॉटम के साथ खेतों में प्राकृतिक खाद, विटामिन डी का स्प्रे करता है, लेकिन डस्टी को ये काम बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता, इसीलिए वो wing around the global valley में हिस्सा लेना चाहता है, जिसके लिए वो काम खत्म होने के बाद अपने दोस्त चक के साथ रेसिंग की प्रैक्टिस किया करता है। चक एक ऑयल ट्रक होता है, जो डस्टी को रेसिंग बुक की मदद से ट्रेन करता है। डस्टी आज टर्न लेने की प्रैक्टिस कर रहा होता है, लेकिन तभी ज़्यादा प्रेशर की वजह से उसका एलसील खराब हो जाता है, इसीलिए अपनी दोस्त डोटी के पास उसे ठीक कराने आता है। डोटी एक बहुत ही अच्छी मैकेनिक होती है, इसीलिए डस्टी पर गुस्सा करती है कि मैंने तुम्हें रेस करने के लिए मना किया था और तुम्हारा काम सिर्फ़ दवाई छिड़कना है, और अगर तुमने रेस की तो तुम्हारे इंजन पर ज़्यादा ज़ोर पड़ेगा, जिससे तुम क्रैश भी हो सकते हो। लेकिन डस्टी उसकी बात नहीं सुनता। रात को डस्टी चक के साथ रेसिंग शो देख रहा होता है, तभी चक उसे बताता है कि मैं जिस किताब से तुम्हें ट्रेन करता हूँ, उसमें रेसिंग के बारे में सब कुछ नहीं लिखा, इसीलिए हमें रनवे के छोर पर रहने वाले फौजी विमान स्कीपर से ट्रेनिंग लेनी चाहिए। तो डस्टी कहते हुए मना कर देता है कि वो तो खुद कई सालों से नहीं उड़े हैं, इसीलिए मैं उससे ट्रेनिंग क्यों लूँ? तो चक उसे कहता है कि स्पार्की ने मुझे बताया कि वो नेवी में बहुत ही अच्छा फाइटर इंस्ट्रक्टर थे। तो डस्टी भी मान जाता है और वो दोनों स्कीपर के हैंगर के बाहर आ जाते हैं। चक अंदर जाने से डर रहा होता है क्योंकि स्कीपर ने अपने मिशन के दौरान पचास लड़ाकू जहाज़ मार गिराए थे, इसीलिए वो पीछे जाकर छिप जाता है। स्कीपर बाहर आ जाते हैं तो डस्टी उन्हें कहता है कि मैंने आपके बहुत किस्से सुने हैं और मैं wing around the global race में हिस्सा लेने जा रहा हूँ, इसलिए क्या आप मुझे ट्रेन कर सकते हैं? लेकिन स्कीपर साहब मना कर देते हैं और से कहते हैं कि रेसिंग तुम्हारे बस की बात नहीं, जिससे डस्टी उदास हो जाता है। अगले दिन वो चक और डोटी के साथ wing around the global race में हिस्सा लेने के लिए क्वालिफाई राउंड में जाता है, जहां बहुत सारे रेसर आए होते हैं। तभी वहां रिप स्लिंगर नाम का रेसिंग स्टार भी आ जाता है, जिसे देखकर सभी बहुत खुश होते हैं, मगर वो बहुत घमंडी होता है और खुद ही अपनी तारीफ़ किया करता था, क्योंकि अब तक तीन बार रेस जीत चुका था। फिर क्वालिफाई राउंड स्टार्ट होता है, जिसमें से पांच रेसर को चुना जाएगा, जो सबसे कम टाइम में मीनारों के राउंड को पार करेंगे। फिर एक एक करके सभी रेसर उड़ान भरते हैं और जब डस्टी की बारी आती है तो सभी उसका मज़ाक उड़ाते हैं, क्योंकि एक दवाई छिड़कू था। लेकिन जब डस्टी उड़ान भरता है तो सभी के होश उड़ जाते हैं, मगर डस्टी सिक्स पोजीशन पर आता है, इसीलिए वो रेस में क्वालिफाई नहीं होता, जिससे वो बहुत उदास हो जाता है और वापस खेतों में दवाई छिड़कने का काम करने लग जाता है। स्कीपर भी ये देख रहे होते हैं। अगले दिन wing around the global race से रोपर नाम का एक ऑफिसर आता है, जो डस्टी को बताता है कि तुम रेस में सेलेक्ट हो चुके हो, क्योंकि पांचवें नंबर पर आए रेसर ने गैर कानूनी फ्यूल का इस्तेमाल किया था, इसीलिए उसे डिस्क्वालीफाई कर दिया गया है। सभी से बहुत खुश होते हैं कि डस्टी रेस में हिस्सा लेने वाला है। डस्टी थोड़ा परेशान होता है क्योंकि रेस में उसे बहुत सी मुसीबतों का सामना करना पड़ेगा। तभी स्कीपर भी वहाँ आ जाते हैं और वो डस्टी से कहते हैं कि तुम रेस में हिस्सा मत लो, क्योंकि अगर तुम किसी पहाड़ से टकरा गए तो तुम्हारे परछक्के उड़ जाएँगे और मैं तुम पर नज़र रख रहा था, इसीलिए मैंने देखा कि ना तो तुम्हें टर्न लेना आता है, ना ही ठीक से उड़ना आता है, इसीलिए तुम रेस को भूल जाओ, क्योंकि तुम इसके लिए नहीं बने हो और तुम्हारा काम सिर्फ़ दवाई छिड़कना है। तो डस्टी उन्हें कहता है कि मैं बात बहुत अच्छे से जानता हूँ और मैं बस ये साबित करना चाहता हूँ कि मुझमें अपनी हैसियत से कुछ ज़्यादा करने की काबिलियत है, लेकिन आप मेरी बात नहीं समझ सकते। तो स्कीपर भी इससे उसे ट्रेन करने के लिए तैयार हो जाते हैं और सुबह पाँच बजे उसे ग्राउंड में आने का कहते हैं। डस्टी इससे खुश होता है और अगले दिन स्कीपर उसे ट्रेन करने लग जाते हैं और उसे ऊपर आसमान की ऊंचाइयों पर जाने को कहते हैं, मगर डस्टी को ऊंचाई से डर लगता था, इसीलिए जब वो ऊपर जाता है तो उसे चक्कर आने लगते हैं, इसीलिए वो वापस नीचे आ जाता है। स्कीपर को कुछ समझ नहीं आता तो डस्टी उनसे झूठ बोल देता है कि मेरा फ्यूल खत्म हो गया था। तो स्कीपर उस पर गुस्सा करते हुए कहते हैं कि तुम्हें क्या लगता है कि मैं बेवकूफ़ हूँ, और वो गुस्से में वहाँ से जाने लगते हैं। तो डस्टी उन्हें सच बताता है कि मुझे ऊंचाई से डर लगता है। तो सभी से हैरान होते हैं, जिस पर डस्टी कहता है कि मैं सिर्फ़ खेतों में दवाई छिड़कता हूँ, इसलिए मैं कभी एक हज़ार फीट से ज़्यादा ऊंचाई पर नहीं उड़ा। तो इसके पर उसे कहते हैं कि हम तुम्हारे डर का बाद में कुछ करेंगे, लेकिन पहले हमें तुम्हारी स्पीड बढ़ानी होगी और उसके लिए एक ट्रैक तैयार करते हैं, जिसमें डस्टी को आसमान में उड़ने वाले एक बड़े शिप की परछाई को हराना था। लेकिन डस्टी की स्पीड काफ़ी कम होती है, इसीलिए वो काफ़ी कोशिश करने के बाद भी उसे नहीं हरा पा रहा था। इसीलिए डोटी उसका टोक बढ़ाती है। डस्टी दिन रात प्रैक्टिस करता है, जिससे अब उसकी स्पीड बहुत ज़्यादा हो जाती है और वो टर्न लेना भी सीख गया था। इसीलिए वो आसमान में उड़ते प्लेन की परछाई को हरा देता है, जिससे सब खुश होते हैं, क्योंकि अब डस्टी की स्पीड 317 माइल पर आवर की हो गई थी। इसकी पर डस्टी पर अपने स्कॉटन जोली रेंचेस का लोगो लगाते हैं, जिससे डस्टी खुश होता है। फिर डस्टी न्यूयॉर्क जाने के लिए निकल जाता है, क्योंकि वहीं big around the global valley की फ़र्स्ट रेस स्टार्ट होने वाली थी। डस्टी पहली बार शहर में आया होता है, इसीलिए जब वो रनवे पर लैंड करता है तो एक बड़े से प्लेन के नीचे आने वाला होता है, लेकिन वो किसी तरह खुद को बचा लेता है। फिर वो रेस के तंबू का रास्ता पूछते हुए वहाँ पहुँच जाता है, जहाँ डस्टी बुलडॉग से मिलता है, जो इंग्लैंड के फ़ेमस रेसर थे, और डस्टी उनसे रेसिंग के सीक्रेट पूछने लगता है। तो बुलडॉग उसे कहता है कि तुम बहुत सीधे साधे हो, लेकिन ये बात हमेशा याद रखना कि कॉम्पिटिशन में कोई भी किसी का नहीं होता। तो डस्टी आगे बढ़ता है, जहाँ इंडिया की रेसर ईशानी से मिलता है, मगर रिस्लिंगर डस्टी का चिड़को कहते हुए मज़ाक उड़ाता है और उसे कहता है कि मैं तुम्हें रेस में हरा दूँगा और तुम्हारे पुर्जे भी नहीं मिलेंगे। तभी वहाँ चुपाकाबरा नाम का प्लेन अपनी शानदार एंट्री लेता है, जो मेक्सिको का इंडो चैंपियन था। फिर अगले दिन वो घड़ी आ जाती है जब wing around the global race का फ़र्स्ट पड़ाव स्टार्ट होने वाला था।
इसीलिए सभी रेसर ग्राउंड में आ जाते हैं, जहाँ चुपाकाबरा को पहली नज़र में रशेल नाम की प्लेन से प्यार हो जाता है। फिर फ़र्स्ट रेस स्टार्ट होती है और सभी रेसर यूएसए से आइसलैंड की तरफ़ उड़ान भरते हैं और जो इस पहले पड़ाव में फ़र्स्ट आएगा, वो अगले पड़ाव में सबसे पहले उड़ान भरेगा। डस्टी लास्ट पोजीशन पर होता है, क्योंकि अपने ऊंचाई के डर की वजह से आसमान में नहीं, बल्कि समुद्र से कुछ ऊपर उड़ रहा था, जिससे उसे बर्फ़ और बहुत सारी मुश्किलों का सामना करना पड़ता है और वो सबसे आखिरी में आइसलैंड पहुँचता है, जिस वजह से रिप्सलिंगर उसका मज़ाक उड़ाते हैं। अगले दिन नेक्स्ट पड़ाव स्टार्ट होता है, जहाँ उन्हें आइसलैंड से जर्मनी जाना था, जहाँ डस्टी भी तेज़ी से आगे बढ़ रहा होता है, लेकिन तभी बुलडॉग का प्रोपेलर खराब होने की वजह से उसकी आँखों पर आयल गिर जाता है, जिससे उसे कुछ दिखाई न देने की वजह से वो नीचे गिरने लगता है, जिससे डस्टी उसकी मदद करने जाता है, क्योंकि वो दिल का बहुत अच्छा था, इसीलिए वो बुलडॉग को सेफली रनवे पर लैंड करवा देता है, लेकिन इससे डस्टी आखिरी आता है। बुलडॉग डस्टी को थैंक्स कहता है, तभी रिप्सलिंगर भी वहाँ आ जाता है और वो डस्टी को ताना मारता है कि अच्छे लोग कभी भी आगे नहीं बढ़ पाते। डस्टी बहुत दुखी हो जाता है और वो भी बाकी रेसर के साथ बाहर में आ जाता है, जहाँ चुपाकाबरा उसके पास आता है, जो डस्टी को अपने दिल का हाल बताता है कि रशेल के दिल में मेरे लिए कोई जगह नहीं है। तभी वहाँ फ्रांस नाम की एक हवाई कार आती है, जो डस्टी को बताता है कि मैं आपका बहुत बड़ा फ़ैन हूँ और मैं चाहता हूँ कि आप ये रेस जीते। डस्टी भी इससे खुश होता है कि उसके भी फैंस हैं। फ्रांस डस्टी को एक सुझाव देता है कि आप अब एक रेसर बन चुके हैं, इसलिए आपको अपने पाइप और स्प्रे टैंक को निकाल देना चाहिए। चुपाकाबरा भी फ्रांस की बात से सहमत होता है तो डस्टी भी मान जाता है और वो अपने स्प्रे पार्ट्स निकलवा लेता है, जिससे अब वो भी बहुत खुश होता है क्योंकि उससे अब हल्का हल्का महसूस हो रहा था। फिर दिखाया जाता है कि रेस का तीसरा चरण स्टार्ट होता है, जिसमें अब डस्टी बहुत स्पीड से आगे बढ़ने लगता है और वो अपनी अच्छाई से सभी जगह फ़ेमस हो जाता है और हर जगह सिर्फ़ उसकी चर्चा होती है और अब डस्टी लास्ट पोजीशन से आठवें नंबर पर आ जाता है और अब सारे न्यूज़ रिपोर्टर डस्टी से क्वेश्चन पूछने लगते हैं और पोपास जंक्शन में भी डस्टी के सभी दोस्त और स्कीपर ये न्यूज़ देख रहे होते हैं। इन सब की वजह से रिप्सलिंगर डस्टी से जल रहा होता है, इसीलिए वो अपने चमचों से कहता है कि मैं उसे रेस किसी भी हालत में जीतने नहीं दूँगा और मैं अपना इतिहास बनाकर रहूँगा। वहीं डस्टी से एक रिपोर्टर पूछता है कि आपने रेस करना किससे सीखा? तो डस्टी उन्हें बताता है कि मेरे कोच स्कीपर ने ही मुझे सब कुछ सिखाया है और वो एक अच्छे गुरु और मेरे सच्चे दोस्त हैं जिन्होंने दुनिया भर में उड़ान भरी है। डस्टी की बातों से स्कीपर में भी जोश आ जाता है और उड़ने के लिए ट्रैक पर आ जाते हैं। इस पार्क से खुश होता है, लेकिन स्कीपर उड़ने की हिम्मत नहीं जुटा पाते और वापस अपना इंजन बंद कर लेते हैं। चक डस्टी के सभी तरह के टॉयज बेचने लग जाता है और डस्टी के फ़ेमस होने की वजह से उसके बहुत सारे टॉयज बिक रहे थे।
जिससे उसकी बहुत सेल्स होती है। डस्टी रेडियो से अपने दोस्तों से बात करता है और उन्हें बताता है कि मैंने अपना स्पेयर निकाल दिया है, जिससे वो खुश होते हैं। डस्टी चुपाकाबरा से बातें कर रहा होता है, तभी ईशानी डस्टी के पास आती है, जो उसे ताजमहल दिखाने के लिए अपने साथ ले जाती है, क्योंकि वो अभी इंडिया में थे, जहाँ वो दोनों साथ में बहुत अच्छा टाइम स्पेंड करते हैं। डस्टी ताजमहल की खूबसूरती देखकर बहुत खुश होता है। ईशानी डस्टी को बताती है कि हमें कल अगले पड़ाव में हिमालय के ऊपर उड़ना है और क्या कल भी तुम नीचे से उड़ोगे? तो डस्टी उसे कहता है कि मैं भी नीचे से उड़ने की सोच रहा था, लेकिन इसमें बहुत खतरा है। तो ईशानी उसे बताती है कि पहाड़ों में नीचे रेलवे ट्रैक्स बने हुए हैं, इसलिए तुम उन्हें फॉलो कर सकते हो। तो डस्टी को भी आइडिया अच्छा लगता है और ईशानी को थैंक्स कहता है। अगले दिन नेक्स्ट पड़ाव स्टार्ट हो जाता है, जहाँ सभी रेसर को इंडिया से नेपाल जाना था। वैसे तो ये रास्ता बहुत छोटा था, लेकिन इसमें उन्हें ऊँचे ऊँचे पहाड़ों को पार करना था। डस्टी ईशानी के आइडिया से पहाड़ों के ऊपर ना उड़कर ट्रैक्स के साथ नीचे से उड़ने लगता है, लेकिन नीचे ट्रैक्स पर सुरंग होती है, जिससे वो बुरी तरीके से नीचे फंस जाता है, क्योंकि वो तेज हवाओं को पार करके ऊपर नहीं जा सकता था। इसीलिए सुरंग के सहारे पहाड़ पार करने लगता है, लेकिन तभी आगे से ट्रेन आने लगती है, जिससे डस्टी बहुत डर जाता है, मगर वो एंड टाइम पर ट्रेन से बचता हुआ सेफली टनल से बाहर निकल जाता है और वो सबसे पहले नेपाल के ट्रैक पर पहुँच जाता है, लेकिन वहाँ के नजारे को देखकर डस्टी को लगता है कि वो मर गया है और उसका जन्नत में स्वागत हो रहा है। लेकिन वहाँ के लोग उसे बताते हैं कि तुम सबसे पहले नंबर पर हो और बाकी के रेसर अभी तक यहाँ नहीं पहुँचे। इससे वो खुश होता है। सभी डस्टी के इस कारनामे से बहुत खुश होते हैं, क्योंकि डस्टी ने अपनी जान जोखिम में डालकर टनल पार की थी। डस्टी ईशानी के पास जाता है और ईशानी का नया प्रोपेलर देखकर समझ जाता है कि उसने रिप्सलिंगर के कहने पर उसे गलत रास्ता दिखाया था, इसीलिए उसे कहता है कि इससे मेरी जान जा सकती थी और तुमने ऐसा क्यों किया? तो ईशानी उसे कहती है कि मुझे लगा कि तुम रेस छोड़कर वापस लौट जाओगे, जिस पर डस्टी उसे कहता है कि तुम गलत थी और अब मैं तुम पर भरोसा नहीं कर सकता। फिर अगला पड़ाव स्टार्ट होता है, जहाँ उन्हें नेपाल से चाइना जाना था और अब डस्टी सबसे आगे होता है और उसके पीछे रिप्सलिंगर था। डस्टी अब सबका चहेता बन गया था और अब सभी जगह उसकी चर्चा होती है और उसके बहुत सारे फैंस बन जाते हैं। रिप्सलिंगर को इससे बहुत गुस्सा आता है और वो अपने चमचों से कहता है कि हमें उसका काम तमाम करना होगा। वहीं डस्टी अपने दोस्तों से बात करता है। चक और डोटी उसे बताते हैं कि हम सभी तुमसे मिलने मेक्सिको आ रहे हैं, क्योंकि हमने तुम्हारे सारे टॉयज भेज दिए हैं, जिससे हमें बहुत प्रॉफिट हुआ है। डस्टी स्कीपर को बताता है कि कल मुझे पैसिफिक महासागर पार करना है, जिसकी दूरी बहुत ज्यादा है, इसीलिए क्या आप मुझे कोई सलाह देना चाहेंगे? तो स्कीपर उसे बताते हैं कि तुम्हें बहुत चौकन्ना रहना होगा, क्योंकि तुम्हें समुद्र के ऊपर तेज हवाओं और बारिश का सामना करना होगा। साथ ही वो डस्टी को यह भी कहते हैं कि मुझे तुम पर गर्व है। डस्टी से खुश होता है। फिर दिखाया जाता है कि रात को चुपाकाबरा रशियल का दिल जीतने के लिए जोर जोर से गाना गा रहा होता है। ये देखकर डस्टी म्यूजिक सिस्टम को बंद कर देता है और वो चुपाकाबरा को रोमांटिक तरीके से इम्प्रेस करने का तरीका बताता है, जिससे जब चुपाकाबरा धीरे और प्यार से रोमांटिक गाना गाता है तो इससे रशेल खुश हो जाती है और वो गाना उसे बहुत पसंद आता है। इससे चुपाकाबरा बहुत खुश होता है और वो डस्टी को थैंक्स कहता है। अगले दिन छठा पड़ाव स्टार्ट होता है, जिसमें सभी रेसर को चाइना से मेक्सिको जाना था और इसके बीच की दूरी 12000 किलोमीटर थी, इसीलिए सभी रेसर को अपने सैटेलाइट एंटीना की मदद से उड़ान भरनी थी। लेकिन रिपस्लिंगर के चमचे डस्टी का काम खत्म करने के लिए उसके एंटीना को तोड़ देते हैं, जिससे डस्टी पैसिफिक सागर में खो जाता है, क्योंकि सभी प्लेन आसमान में ऊपर उड़ रहे थे और अब उसका पेट्रोल भी खत्म होने लगता है। लेकिन तभी नेवी के दो ऑफिसर वहाँ आ जाते हैं, जो डस्टी की मदद करने के लिए उसे अपने साथ फ्लाई सिन होवर जहाज़ पर ले जाते हैं, जहाँ डस्टी सेफली लैंड कर जाता है, जिससे सभी खुश होते हैं और फिर डस्टी को रिपेयर और फ्यूल भरने के लिए अंदर लेकर जाया जाता है, जहाँ डस्टी को जोली रेंचेस का वॉल ऑफ़ फेम भी दिखाई देता है। लेकिन वो देखता है कि वहाँ स्कीपर के नाम का सिर्फ़ एक ही मिशन होता है, इसीलिए स्कीपर से रेडियो पर बात करता है। वो उन्हें बताता है कि मैं जोली रेंचेस के साथ हूँ और मैंने देखा कि आपका यहाँ सिर्फ़ एक ही मिशन है। तो स्कीपर इस बात को टालने के लिए डस्टी से कहते हैं कि जल्दी तूफ़ान आने वाला है, इसीलिए तुम्हें वहाँ से निकलना होगा। जिस पर डस्टी उनसे कहता है, क्या मुझे सच सच बताइए कि क्या आपने सिर्फ़ एक ही मिशन किया था? तो स्कीपर उसे कहते हैं कि यह सच है। तभी नेवी ऑफिसर डस्टी को आकर बताते हैं कि जल्दी तूफ़ान आने वाला है, इसीलिए तुम्हें जल्दी यहाँ से निकलना होगा। और डस्टी के टेक ऑफ़ की तैयारी करते हैं और उसे गुलेल से बांधकर तेज स्पीड में उड़ा देते हैं। लेकिन डस्टी इस बात से काफ़ी परेशान होता है कि स्कीपर उससे अभी तक झूठ बोलते रहे और उन्होंने सिर्फ़ एक ही मिशन किया। तभी सागर में तूफ़ान तेज होने लगता है और डस्टी तूफ़ान में फंसने और लहरों की वजह से समुद्र में गिरने लगता है। वो रेडियो से अपनी लोकेशन बताता है, लेकिन वो लहरों की वजह से बुरी तरीके से डूबने की वजह से क्रैश हो जाता है और पानी में डूबने लगता है। नेवी वहाँ पहुँच जाती है और वो डस्टी को पानी से निकालकर मेक्सिको रेसिंग ट्रैक पर ले आते हैं, जहाँ सभी डस्टी का बुरा हाल देखकर बहुत परेशान हो जाते हैं। डोटी डस्टी का चेकअप करती है, जिससे उसे पता चलता है कि डस्टी के सभी पार्ट्स बुरी तरीके से खराब हो चुके हैं, इसीलिए वो अब नहीं उड़ सकता। डस्टी स्कीपर से काफ़ी गुस्सा होता है, इसीलिए अकेले में उनसे बात करता है। स्कीपर डस्टी को पुरानी बातें बताते हैं कि मेरे स्क्वाड्रन में सभी नौसिखिए थे और वो सभी एक से बढ़कर एक थे, क्योंकि सभी को मैंने ही ट्रेन किया था। और एक दिन हम आम पेट्रोलिंग पर निकले थे, तभी मेरे साथियों को दुश्मन का एक जहाज़ दिखाई दिया। इसीलिए जब हम हमला करने के लिए आगे बढ़े तो हमने देखा कि वहाँ दुश्मन के जहाजों का पूरा ग्रुप था और उन सभी ने हम पर हमला कर दिया, जिससे हम सभी उनसे नहीं बच पाए और हम सभी क्रैश हो गए और मेरा पूरा स्क्वाड्रन खत्म हो गया, जिससे मैं पूरी तरीके से टूट चुका था। और उस दिन के बाद से मैंने कभी उड़ान नहीं भरी और फिर स्कीपर उससे झूठ बोलने के लिए माफ़ी मांगते हैं। डस्टी काफ़ी परेशान होता है। डोटी उसके पास आती है और वो डस्टी को समझाती है कि मैं जानती हूँ कि स्कीपर ने गलत किया, लेकिन वो तुम्हारे बारे में सही थे कि तुम एक दवाई छिड़कू नहीं, बल्कि एक रेसर हो और अब ये बात पूरी दुनिया मानती है। तो डस्टी उसे कहता है कि अब मैं रेस नहीं कर सकता, लेकिन तभी चुपाकाबरा और डस्टी के सभी फैंस उसके लिए उसकी ज़रूरत के सभी पार्ट्स ले आते हैं और ईशानी को भी अपनी गलती का एहसास हो चुका था, इसीलिए वो डस्टी को अपना प्रोपेलर देती है, जिससे डस्टी खुश होता है और अब उनके पास सभी पार्ट्स मौजूद थे और अब डोटी पूरी रात मेहनत करके डस्टी को पूरी तरीके से ठीक कर देती है। डस्टी अब पूरी तरीके से अपग्रेड हो चुका था और अब रेस का आखिरी पड़ाव स्टार्ट होने वाला था, जिसमें सभी रेसर को मेक्सिको से वापस न्यूयॉर्क जाना था। चक और डोटी डस्टी का हौसला बढ़ाते हैं और सभी वहाँ से निकलने लगते हैं, लेकिन स्कीपर वहीं रुकने का फैसला करते हैं। डस्टी रिपस्लिंगर से कहता है कि तुम मुझसे हारने से डरते हो और तुमने अपनी सारी हदें पार कर दी है, इसीलिए तुम हारने के लिए तैयार हो जाओ। रिपस्लिंगर को इससे बहुत गुस्सा आता है, इसीलिए वो अपने चमचों से कहता है कि गाँव से आया कोई भी एरा गेरा हमें नहीं हरा सकता, इसीलिए हमें उसका काम खत्म करना होगा। स्कीपर भी उनकी बातें सुन लेते हैं। फिर जब रेस स्टार्ट होती है तो सभी प्लेन पहले टेक ऑफ़ कर लेते हैं, लेकिन डस्टी को थोड़ी देर बाद उड़ान भरने दी जाती है क्योंकि डस्टी क्रैश हो गया था। डस्टी फुल स्पीड में आगे बढ़ने लग जाता है, जाओ बहुत जल्दी जल्दी रेसर को पछाड़ते हुए आगे बढ़ रहा होता है और अब रिपस्लिंगर के काफ़ी करीब पहुँच जाता है, इसीलिए रिपस्लिंगर अपने चमचों के साथ उस पर अटैक करने लगता है, लेकिन तभी स्कीपर वहाँ आ जाते हैं जो डस्टी को उनसे बचा लेता है। डस्टी उन्हें उड़ते हुए देखकर बहुत खुश होता है। स्कीपर रिपस्लिंगर को डस्टी पर अटैक करने से रोकने लग जाते हैं और डस्टी रिपस्लिंगर के दोनों चमचों को एक घाटी में फंसा देता है। फिर डस्टी आगे बढ़ने लगता है, लेकिन रिपस्लिंगर धोखे से स्कीपर के टेल को तोड़ देता है, जिससे वो नीचे गिरने लगते हैं। डस्टी उनके पीछे जाता है तो स्कीपर उसे कहते हैं कि मैं खुद को संभाल लूँगा, तुम रेस पर ध्यान दो। डस्टी फुल स्पीड में आगे बढ़ने लग जाता है। रिपस्लिंगर डस्टी से काफ़ी आगे होता है और वो डस्टी को पास आता देख फुल स्पीड में आगे बढ़ने लग जाता है, लेकिन डस्टी अपनी पावर और ज़्यादा नहीं बढ़ा पा रहा था, इसीलिए स्कीपर की बातें याद करके अपने डर को भुलाकर बादलों से ऊपर उड़ता है, जिससे उसे हवा से फुल सपोर्ट मिलता है और वो बहुत ज़्यादा स्पीड में आगे बढ़ने लग जाता है। डस्टी को भी ऊँचे आसमान में उड़ने में मज़ा आता है, लेकिन अभी भी रिपस्लिंगर उससे आगे होता है और अब उसे पूरा विश्वास था कि उसे हराने से कोई नहीं रोक सकता, इसीलिए वो जब फ़ोटो खिंचाने के लिए राइट मुड़ता है तो डस्टी मौका देखकर उससे आगे निकल जाता है और वो ये रेस जीत जाता है। सभी इससे बहुत खुश होते हैं क्योंकि डस्टी ने एक नया इतिहास रचा था और रिपस्लिंगर टॉयलेट से टकराते हुए दूर गिर जाता है। डस्टी के सभी दोस्त उसे बधाई देते हैं। डस्टी चक को थैंक्स कहता है क्योंकि उसने उसे बताया था कि रिपस्लिंगर हमेशा फ़ोटो खिंचाने के लिए झुकता है। फ्रांस भी वहाँ पर आ जाता है और वो डस्टी को बताता है कि तुम उन सभी के लिए एक मिसाल हो जो अपनी काबिलियत से ज़्यादा कुछ करना चाहते हैं। तभी स्कीपर भी वहाँ पर आ जाते हैं। रोपर रिपस्लिंगर का मज़ाक उड़ाते हैं, जिससे सभी खुश होते हैं। फिर हमें दिखाया जाता है कि डस्टी और स्कीपर अब वापस से जॉली रेंचर्स का हिस्सा बन जाते हैं और वो फ्लाइसिन ओवर जहाज़ से उड़ान भरते हैं। इस कहानी की शुरुआत में हमें डस्टी कोपहोपर को दिखाया जाता है, जो कि अब एक रेसिंग लीजेंड बन चुका है। उसने बहुत सारी रेस जीत ली थी, जिसकी वजह से लोग उसे काफ़ी पसंद करने लगे थे। डस्टी अपने दोस्तों के साथ प्रोपास जंक्शन में कॉर्न फेस्टिवल की तैयारी कर रहा था, क्योंकि सभी जगह ये न्यूज़ फैल चुकी थी कि डस्टी इस बार कॉर्न फेस्टिवल में परफॉर्म करने वाला है। सभी इससे बहुत खुश होते हैं, तभी स्कीपर उसके पास आते हैं और उसे रेसिंग प्रैक्टिस के लिए लेकर जाते हैं, जहां डस्टी अब सारी स्टेज को काफ़ी अच्छे से पार कर लेता है और अब उसका ऊंचाई पर उड़ने का डर भी खत्म हो चुका था। लेकिन जब वो फुल स्पीड में ऊपर जा रहा होता है, तब उसके गियर बॉक्स का कुछ पार्ट डैमेज हो जाता है, जिस वजह से वो नीचे गिरने लगता है। तभी स्कीपर उसकी मदद करने के लिए उसके पास आते हैं और उसे सेफली नीचे लैंड करवा देते हैं। फिर डोटी जब उसकी चेकिंग करती है तो डस्टी उसे बताता है कि मैंने कोई हेवी टास्क नहीं किया, मैं रोज की तरह ही उड़ रहा था और मुझे कुछ नहीं हुआ है, बस मुझे थोड़ी सी हिचकी आई है। तभी वो कहती है कि तुम्हारा रिडक्शन गियर बॉक्स फेल हो चुका है। तो डस्टी उसे कहता है कि हम नया पार्ट्स ऑर्डर कर लेंगे, तुम उसे बदल सकती हो। तो डोटी बहुत सैड हुई कहती है कि तुम्हारे अंदर जो गियर बॉक्स है उसका प्रोडक्शन काफ़ी समय से बंद हो चुका है। तो चक उसे कहता है कि तुम डस्टी के गियर बॉक्स को रिपेयर कर सकती हो। तो डोटी उसे बताती है कि यह बहुत ही मुश्किल काम है और इस काम के लिए फैक्ट्री होनी ज़रूरी है। डस्टी इससे काफ़ी परेशान हो जाता है। तो डोटी उसे कहती है कि अब तुम्हें टॉर्क को 80 परसेंट तक ही यूज़ करना होगा। तो डस्टी उसे कहता है कि मुझे ज़्यादा टॉर्क की ज़रूरत है क्योंकि मैं हाई टॉर्क के बिना रेस नहीं जीत पाऊँगा और पहले भी तो तुमने मेरा टॉर्क बढ़ाया था। तो डोटी उसे समझाती है कि अगर तुमने ज़्यादा पावर में टॉर्क इस्तेमाल किया तो तुम क्रैश हो जाओगे, इसीलिए मैं तुम्हारे अंदर एक वार्निंग लाइट लगा रही हूँ, जिससे जब भी ये ऑन होगा तो तुम्हें अपनी पावर को स्लो करना पड़ेगा, नहीं तो तुम क्रैश हो जाओगे। इससे हम डस्टी समझ जाता है कि वो अब कभी भी रेस नहीं कर पाएगा। सभी इससे काफ़ी सैड हो जाते हैं। रात को स्कीपर डस्टी को एक बार में लेकर जाते हैं ताकि उसका मूड अच्छा हो सके। तभी चक और स्पार्की भी वहाँ जाते हैं। वो उसे कहते हैं कि हमने एक डीलर से बात की है और हम पूरी कोशिश करेंगे कि तुम्हारे लिए कोई दूसरा गियर बॉक्स मिल सके। तभी डस्टी के अंकल लीड बॉटम वहाँ जाते हैं और वो डस्टी को कहते हैं कि अब तुम रेसिंग तो कर ही नहीं सकते, इसीलिए तुम वापस दवाई छिड़कने के काम पर आ जाना। स्कीपर उन्हें समझाने की कोशिश करते हैं, लेकिन लीड बॉटम किसी की भी बात नहीं सुनते। वो कहते हैं कि मैं जर्मनी से डस्टी का पुराना स्पेयर भी वापस मंगा लूँगा जो उसने रेस के दौरान हटा दिया था। सभी उन्हें समझाने लगते हैं कि डस्टी रेसिंग के लिए बना है। इन बातों से डस्टी काफ़ी निराश हो जाता है और वो बाहर उड़ने के लिए चला जाता है। वो काफ़ी गुस्से में होता है, इसीलिए उसकी स्पीड बढ़ती जाती है। लेकिन तभी डोटी का लगाया हुआ अलार्म बजने लग जाता है, जिससे जब डस्टी अपनी स्पीड कम करता है तो उसका बैलेंस बिगड़ने लग जाता है। वो जैसे तैसे करके लैंड करने की कोशिश करता है, मगर वो एक खंबे से टकरा जाता है, जिससे वहाँ ब्लास्ट हो जाता है। सभी इससे काफ़ी डर जाते हैं। स्पार्की मेडे को बुलाने जाता है क्योंकि वो एक फायर ट्रक होता है। वो जल्दी से वहाँ आकर आग बुझाने लग जाते हैं, लेकिन वो काफ़ी ओल्ड होने की वजह से उसकी वाटर ट्यूब फट जाती है, जिसकी वजह से वो आग नहीं बुझा पाता।
इसीलिए वो सब मिलकर वहाँ लगे वाटर टैंक को ही गिरा देते हैं, जिससे फाइनली वो आग बुझ जाती है। लेकिन अगले दिन टीएमएसटी यानी कि ट्रांसपोर्टेशन मैनेजमेंट सेफ्टी टीम से एक इंस्पेक्टर फायर फाइटर आता है, जिसका नाम रायकर होता है। वो मेडे पर बहुत गुस्सा होता है, क्योंकि उन्होंने पानी का टावर गिरा दिया था। तो डस्टी उसे कहता है कि ये सब मेरी वजह से हुआ है, क्योंकि कल रात मैं यहाँ टावर से टकरा गया था। तो रायकर मेडे को कहता है कि इससे साफ़ ज़ाहिर होता है कि तुम अपने इन पुराने इक्विपमेंट की वजह से इमरजेंसी के वक्त आग नहीं बुझा सकते और तुम्हारे पास कोई और दूसरा फायर व्हीकल भी नहीं है। इसीलिए जब तक तुम पूरी तरीके से नए नहीं हो जाते, तब तक पोपाश का ये हवाई अड्डा बंद रहेगा। सभी से काफ़ी परेशान हो जाते हैं, क्योंकि बिना रनवे के कौन फेस्टिवल नहीं मनाया जा सकता। तो स्कीपर उन्हें शांत करते हैं। डोटी सभी को बताती है कि मैं मेडे को पूरी तरीके से एक नए फायर ट्रक में बदल दूँगी, लेकिन इसके लिए हमें मेडे की जगह किसी दूसरे को रखना होगा, जिसकी मदद से प्रोवास जंक्शन फिर से खुल सकता है। सभी को कुछ समझ नहीं आता कि कौन ये काम करना चाहेगा। डस्टी को मेडे के लिए बहुत बुरा लगता है, इसीलिए उनके पास जाता है। मेडे उसे कहते हैं कि मैं बूढ़ा हो चुका हूँ और मुझे लगता है कि मेरे आग बुझाने के दिन खत्म हो गए हैं। तो डस्टी उन्हें कहता है कि ऐसा बिल्कुल नहीं है, अभी भी आपको बहुत कुछ करना है। और फिर वो उन्हें उनके पुराने जीते हुए मेडल के बारे में याद दिलाता है। तभी उसे वहाँ एक फ़ोटो में मेडे के साथ एक पुराने crop duster की फ़ोटो दिखाई देती है। तो मेडे उसे बताते हैं कि वो सबसे पहला एयर फायर फाइटर है, जो एक दवाई छिड़कू के जैसा ही होता है, लेकिन वो आग बुझाता है। डस्टी को भी ये काम दवाई छिड़कने से काफ़ी अच्छा लगता है, इसीलिए वो मेडे को कहता है कि मैं आपका दूसरा फायर फाइटर बन सकता हूँ, जिससे डोटी आपको ठीक भी कर देगी और मैं एक सर्टिफाइड फायर फाइटर भी बन जाऊँगा और इन सबसे प्रोफाइल जंक्शन भी फिर से खुल जाएगा। मेडे इससे काफ़ी इमोशनल हो जाते हैं। फिर अगले दिन Dusty Piston Peak air attack पर जाने की तैयारी करता है, क्योंकि वही इकलौती जगह होती है जहाँ फायर फाइटर को ट्रेन एंड सर्टिफाइड किया जाता है। मेडे उसे कहते हैं कि जब तुम वहाँ पहुंचोगे तो तुम फायर एंड रेस्क्यू के चीफ ब्लेड रेंजर से मिलना, जो ही तुम्हें ट्रेन और सर्टिफाइड करेंगे। फिर वो सभी को गुड बाय कहकर वहाँ से निकल जाता है। डस्टी कुछ ही दिनों के सफ़र के बाद वहाँ पहुँच जाता है, जहाँ वो देखता है कि वहाँ सभी अपने काम में व्यस्त होते हैं। तभी वहाँ कुछ स्मोक जंपर्स आते हैं। वो उनसे पूछता है कि क्या यही पिस्टन पीक एयर अटैक है? तो वो कहते हैं कि तुम वही हो और हम 1958 से ही इस सुंदर वैली की सेवा कर रहे हैं और मुझे आपको देखकर लगता है कि आप यहाँ ट्रेनिंग लेने आए हैं। डस्टी उन्हें बताता है कि मेरा नाम डस्टी कोपोपर है। यह सुनकर डीपर उसके पास आती है क्योंकि वो उसकी बहुत बड़ी फ़ैन थी और उसने उसकी सारी रेसिंग देखी थी। वो उसे कहता है कि मुझे ब्लेड रेंजर से मिलना है। तो उसे बताते हैं कि वो वैली का राउंड लगाने गए हैं और वो कुछ ही समय में वापस आ जाएँगे। तभी वहाँ उन्हें टावर पर एक मैसेज मिलता है कि जंगल में लावारिस कैंप की वजह से आग लग गई है। सभी ये सुनते ही अपने अपने काम में लग जाते हैं। वो सारी चीज़ों को लोड करके आग बुझाने के लिए निकल जाते हैं। डस्टी भी उनके साथ जाता है। जंगल में आग बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी थी। वहाँ ब्लेड रेंजर भी होते हैं, जो बड़ी बहादुरी से उस आग को बुझा रहे थे। वो सभी को कमांड देते हैं, जिससे वो सभी उस आग को जंगल में और ज़्यादा फैलने से रोक लेते हैं। सभी स्मोक जंपर्स भी पैराशूट की मदद से नीचे कूद जाते हैं और जंगल के रास्तों को साफ़ करने लग जाते हैं। तभी ब्लेड रेंजर देखते हैं कि कुछ ट्रैक्टर आग से बचकर भाग रहे हैं, लेकिन उनमें से एक ट्रैक्टर पीछे रह जाता है, जिससे वो एक पेड़ के नीचे आने वाला होता है, मगर तभी रेंजर उसे अपने हुक की मदद से बचा लेते हैं। ये देखकर डस्टी उनसे काफ़ी इम्प्रेस हो जाता है, मगर तभी वो उनके सामने से निकल जाता है, जिससे वो रेड पाउडर में गंदा हो जाता है। वापस आकर डस्टी को साफ़ किया जाता है। ब्लेड रेंजर को लगता है कि वो कोई टूरिस्ट है तो विंड लिफ्टर उन्हें बताता है कि ये यहाँ आपसे ट्रेनिंग लेने आया है। डस्टी उन्हें बताता है कि मुझे मेडे ने भेजा है तो उसे ट्रेनिंग देने के लिए मान जाते हैं और वो मारू को डस्टी के लैंडिंग गियर चेंज करने को कहते हैं। मारू उसके लैंडिंग गियर में पोन्टूस फिट कर देता है, जिससे अब वो काफ़ी लंबा हो जाता है। इससे वो बहुत खुश होता है। तभी उसे वहाँ पिस्टन पिक एयर अटैक का वॉल ऑफ़ फेम दिखाई देता है, जो बिल्कुल जोली रेंजर्स की तरह था। डस्टी मारू से पूछता है कि मुझे अपनी तस्वीर यहाँ लगाने के लिए क्या करना होगा? तो मारू बताता है कि इस वॉल ऑफ़ फेम में उसी की फ़ोटो लगती है, जो क्रैश हो जाता है, यानी कि जो अपनी जान जोखिम में डालकर उन लोगों की जान बचाता है, जिन्हें वो जानता भी नहीं है। फिर हमें दिखाया जाता है कि अगले दिन ब्लेड डस्टी को ट्रेनिंग देने लगते हैं, जहाँ वो उसे पानी के ऊपर उड़ना सिखाते हैं, ताकि वो ब्रिज को पार करके पोन्टूस में पानी भर सके। डस्टी स्पीड में ब्रिज की तरफ़ पहुँचने लगता है, लेकिन इससे उसका टॉर्क ज़्यादा बढ़ जाता है और वो अपनी स्पीड कम कर लेता है। ब्लेड उसे टॉर्क बढ़ाने को कहते हैं, क्योंकि उन्हें नहीं पता था कि डस्टी का गियर बॉक्स खराब है तो डस्टी वापस लौट आता है, जहाँ वो जंगल में धुआँ उठता हुआ देखता है तो रेड फास्फोरेंट पाउडर वहाँ डाल देता है, मगर वहाँ कुछ कारें बोन फायर कर रही थी, इसलिए ब्लेड उसे ताना मारते हैं कि तुमने उन्हें अच्छी छुट्टी मनाने से बचा लिया। डस्टी इससे काफ़ी सेड हो जाता है। वापस आकर वो अपने दोस्तों से रेडियो पर बात करता है। वो उन्हें बताता है कि जितना मैंने सोचा था, ये उससे काफ़ी मुश्किल है। फिर चक और स्पार्की उसे बताते हैं कि हमारा कैलिफ़ोर्निया में एक दोस्त है और उसके पास तुम्हारा गियर बॉक्स है, जो दो तीन दिनों में हमारे पास भेजने वाला है। इससे वो सभी काफ़ी खुश होते हैं। तभी हमें दिखाया जाता है कि वहाँ पिस्टन पीक नेशनल पार्क का ऑफिसर केड आता है, जो कि बहुत ही लालची था, क्योंकि वो पार्क के फंडिंग के पैसों से खुद का प्राइवेट लॉन्च रेनोवेट करवा रहा था। इसलिए ब्लेड और बाकी सब उसे पसंद नहीं करते थे। केट ब्लेड से कहता है कि मेरे पास कुछ कैंपर्स की कंप्लेन आई है कि आपके स्टाफ में से किसी एक ने उन्हें रेड फास्फोरेंट में भिगा दिया है। तभी डस्टी भी वहाँ आ जाता है और वो केट से माफ़ी माँगता है कि वो मेरी गलती थी। केट डस्टी को देखकर बहुत खुश होता है। वो उसे कहता है कि तुम तो वर्ल्ड के बेस्ट रेसर हो, इसीलिए तुम कल रात मेरे लॉज की रीओपनिंग पार्टी में ज़रूर आना, क्योंकि वहाँ वीआईपी आने वाले हैं। ये कहकर वो वहाँ से जाने लगता है, लेकिन जाते जाते वो ब्लेड को फ़ेमस ब्लेजिंग ब्लेड का ताना मारते हुए जाता है। डस्टी उनसे पूछने लगता है कि ये ब्लेजिंग ब्लेड क्या है तो सभी उसे चुप करवा देते हैं और कहते हैं कि अगर तुम्हें इसका मतलब जानना है तो रात को मेन हैंगर में आ जाना, लेकिन याद रहे कि ब्लेड को इसके बारे में कोई खबर नहीं लगनी चाहिए। रात को जब डस्टी मेन हैंगर में जाता है तो मारू उसे अंदर लाता है, जहाँ ब्लेड के सिवाय सभी मौजूद होते हैं। वो एक वीडियो प्ले करते हैं, जिससे डस्टी को पता चलता है कि ब्लेड पहले एक टीवी स्टार हुआ करते थे, जिसमें वो एक पुलिस कॉप का किरदार निभा रहे थे और उनका एक दोस्त भी था, जिसका नाम निक लुपिन था। वो साथ में उस टीवी शो में काम किया करते थे, लेकिन डस्टी को अभी भी ये समझ नहीं आ रहा था कि वो इतने बड़े टीवी स्टार थे तो यहाँ क्या कर रहे हैं। तो सभी उसे कहते हैं कि अभी भी एक मिस्ट्री बना हुआ है। फिर हमें दिखाया जाता है कि अगले दिन उन्हें पता चलता है कि जंगल में बहुत सारी जगहों पर आग लगी हुई है, इसीलिए वो सभी मिशन पर जाने की तैयारी करते हैं। लेकिन ब्लेड डस्टी को साथ चलने से मना करते हैं, क्योंकि वो अभी तक सर्टिफाइड नहीं हुआ था। लेकिन सभी कहते हैं कि हमें अपनी पूरी टीम की ज़रूरत है। डस्टी भी उन्हें कहता है कि मुझे भी आपकी मदद करनी है, इसीलिए ब्लेड भी मान जाते हैं। फिर वो सब साथ में मिशन पर निकल जाते हैं, जहां ब्लेड उन्हें गाइड करते हैं, लेकिन आग बहुत ज्यादा होती है, इसीलिए सभी स्पेस जंपर्स आग में फंस जाते हैं। यह देखकर डस्टी उन्हें बचाने के लिए उनके ऊपर रेड फास्फोरेंट डाल देता है, जिससे वो सभी बच जाते हैं और फाइनली अब वो आग भी बुझ जाती है। वो वापस लौट आते हैं, जहां डस्टी देखता है कि वीआईपी प्लेन केट की पार्टी में जा रहे हैं। तो डस्टी सभी को कहता है कि हम सबको भी वहां जाना चाहिए। रात को वो सभी केट के लॉज की तरफ़ जाते हैं, जहां बहुत सारे वीआईपी आए हुए थे। वो लॉज बहुत ही आलीशान और खूबसूरत था, क्योंकि केट ने उसे काफी पैसे लगाकर रेनोवेट किया था। डस्टी और उसके दोस्त वहाँ मस्ती करने लगते हैं और रात में वो सभी साथ में बहुत अच्छा टाइम स्पेंड करते हैं। सुबह जब डस्टी की आंख खुलती है तो उसे स्कीपर का कॉल आता है और वो उनसे अपने गियर बॉक्स के बारे में पूछता है। तो चक उसे बताता है कि हमने जिससे बात की थी उस पार्ट का लेबल मिसप्रिंट था, इसीलिए हमें तुम्हारा गियर बॉक्स नहीं मिला। वो सब इससे काफी दुखी हो जाते हैं। तभी वहाँ पार्क में अलार्म बजने लग जाता है और मारू उसके पास आकर उसे बताता है कि केट ने जो इतने सारे वीआईपीस को बुलाया था, उनके बोन फायर की वजह से जंगल के कई हिस्सों में आग लग चुकी है। फिर वो सभी जंगल की तरफ़ निकल जाते हैं। जंगल में आग काफी बढ़ चुकी होती है, इसीलिए वो सभी दो हिस्सों में हो जाते हैं, जिसमें डस्टी ब्लेड के साथ जाता है, जहां वो देखते हैं कि लॉज के इलाके के पास भी आग पहुंचने वाली है। इसीलिए ब्लेड मारू से कांटेक्ट करके लॉज को खाली करने की चेतावनी देने को कहते हैं। मारू केट से कांटेक्ट करता है और वो उन सभी को वहां से निकल जाने को कहता है, लेकिन केट उसकी बात नहीं सुनता और वो कहता है कि मैं अपने लॉज को किसी भी हाल में खाली नहीं करवाऊंगा। वहीं डस्टी और ब्लेड आग को आगे बढ़ने से रोकने की कोशिश करने लगते हैं, लेकिन उनके पास ज्यादा रेड फास्फोरेंट नहीं होता, इसीलिए ब्लेड उसे वापस चलने को कहते हैं, लेकिन डस्टी उसकी नहीं सुनता और कहता है कि हमें अभी ये आग बुझानी होगी। ये कहकर वो अपने पोन्टूस को फिर से लोड करने के लिए नदी की तरफ़ जाता है। ब्लेड उसे काफ़ी समझाते हैं कि अभी पानी का बहाव काफ़ी ज़्यादा है, लेकिन डस्टी उनकी नहीं सुनता, जिससे वो पानी में डूबने लग जाता है। ब्लेड उसे पकड़ने की काफ़ी कोशिश करते हैं, लेकिन उनका हुक लकड़ियों में फंस जाता है। वो डस्टी को अपना इंजन फुल स्पीड में ऑन करने को कहते हैं, ताकि वो पानी से टेक ऑफ़ कर सके, लेकिन डस्टी ऐसा नहीं कर पाता, क्योंकि ज़्यादा पावर की वजह से अलार्म बजने लग जाता है, जिससे जब वो स्पीड कम करता है तो नीचे गिरने लगता है। लेकिन तभी ब्लेड उसे हुक की मदद से पकड़कर सेफली नीचे लैंड करवा देते हैं, मगर वो उस पर बहुत गुस्सा होते हैं। वो उसे कहते हैं कि अगर तुम्हें मेरी बात माननी नहीं थी तो तुम फायर फाइटर बनने क्यों आए? तुम रेसिंग में ही ट्रॉफी जीतते। इससे डस्टी को भी काफ़ी गुस्सा आ जाता है और वो उन्हें कह देता है कि मेरा गियर बॉक्स खराब हो चुका है, इसीलिए मैं फुल पावर में नहीं उड़ सकता। तो ब्लेड उसे समझाते हैं कि ज़िंदगी हमेशा वैसी नहीं चलती जैसी तुम उम्मीद करते हो, लेकिन तुम अभी फायर फाइटर बनने आए हो, इसीलिए अगर तुम आज हार मान लोगे तो तुम उन जिंदगियों के बारे में सोचो जिन्हें तुम कल नहीं बचा पाओगे। तभी ब्लेड देखते हैं कि आग काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुकी है, इसीलिए वो डस्टी को कहते हैं कि तुम अभी यहाँ से टेक ऑफ़ नहीं कर सकते, इसीलिए वो भी डस्टी के साथ एक रेलवे टनल के नीचे छिप जाते हैं। ब्लेड डस्टी को प्रोटेक्ट करते हैं क्योंकि वहाँ अंदर बहुत ज़्यादा एक्सट्रीम हीट आ रही थी, मगर इससे ब्लेड की बॉडी काफ़ी गर्म होकर जल जाती है। डस्टी ये देखकर काफ़ी हैरान होता है कि उन्हें मेरी कितनी परवाह है। वहीं हमें केट को दिखाया जाता है, जिसने अभी तक भी अपना लोच खाली नहीं करवाया था, लेकिन जब वहाँ के लोग देखते हैं कि फायर हमारी तरफ़ बढ़ रही है तो काफ़ी ज़्यादा डर जाते हैं और वो सभी वहाँ से निकलने लगते हैं। वहीं डस्टी और ब्लेड जब उस जगह से बाहर निकलते हैं तो वो एक मैदान में टेक ऑफ़ करने के लिए जाते हैं, जहाँ डस्टी सक्सेसफुली टेक ऑफ़ कर लेता है। लेकिन जब ब्लेड वहाँ से टेक ऑफ़ करने लगते हैं तो नीचे गिरकर क्रैश हो जाते हैं। डस्टी इससे काफ़ी डर जाता है और वो टावर पर इसके बारे में इंफॉर्मेशन देता है। फिर विंड लिफ्टर ब्लेड को लेकर आता है, जहाँ मारू जब उनका इंजन चेक करता है तो उसकी हालत काफ़ी खराब हो चुकी थी, इसीलिए वो फ़ौरन उन्हें गैराज में लेकर जाता है। डस्टी को ब्लेड के लिए काफ़ी बुरा लगता है। रात को डस्टी मारू से पूछता है कि अब ब्लेड कैसे हैं, तो मारू से बताता है कि अभी वो रेस्ट कर रहे हैं और मैंने वो सब कुछ किया जो मैं कर सकता था। तो डस्टी कहता है कि ये सब मेरी वजह से हुआ है क्योंकि उन्हें मुझे वहीं छोड़ देना चाहिए था। तो मारू से समझाता है कि इसमें तुम्हारा कोई दोष नहीं है, वो हमेशा ही लोगों की मदद करते हैं। जब से उनका बेस्ट फ्रेंड निक मारा गया तो डस्टी उसे पूछता है कि उसके साथ क्या हुआ था, तो मारू उसे गैराज में लेकर जाता है, जहां उसे बताता है कि वो रोज की तरह सेट पर अपना काम कर रहे थे, मगर तभी निक की स्टंट करते वक्त मौत हो गई और ब्लेड अपने बेस्ट फ्रेंड को नहीं बचा पाए। ब्लेड को अब लगा कि उनकी ज़िंदगी खत्म हो चुकी है, लेकिन उन्होंने हार नहीं मानी और वो ट्रेनिंग लेकर एक फायर फाइटर बन गए, जिससे अब वो असलियत में लोगों की जान बचाते हैं और इसी वजह से उन्होंने तुम्हारी जान बचाई। वहीं हमें दिखाया जाता है कि केट अपने लोच को आग से बचाने के लिए पिस्टन पिक नेशनल पार्क का वाल लोच की तरफ़ खोल देता है, जिससे उसके लोच के ऊपर स्प्रे चलने लग जाते हैं। सभी लोग धीरे धीरे जंगल से निकल रहे होते हैं और वहाँ पुलास्की और जेमर भी सभी लोगों की मदद कर रहे होते हैं। तभी आग ज़्यादा बढ़ने की वजह से रास्ता बंद हो जाता है। पुलास्की आग बुझाने की कोशिश करता है, लेकिन तभी उसका वाल टूट जाता है। सभी से काफ़ी परेशान हो जाते हैं, क्योंकि यहाँ से निकलने का वो सिर्फ़ इकलौता रास्ता है। वहीं पिस्टन पीक नेशनल पार्क में भी ये खबर पहुँच चुकी होती है। डीपर विंड लिफ्टर को कहती है कि अभी आप हमारे कमांडर है, इसलिए आप बताइए कि हमें क्या करना चाहिए, क्योंकि हमें सूर्यास्त के बाद उड़ने की मनाही है। तभी वहाँ डस्टी भी आ जाता है और वो कहता है कि हमें मिलकर सभी को बचाना ही होगा। विंड लिफ्टर भी जाने के लिए तैयार हो जाता है। फिर वो सभी सामान लोड करते हैं, लेकिन जब मारू उनमें पानी भरने लगता है तो वो देखता है कि वाल में पानी नहीं आ रहा है और अभी आग की वजह से झील से भी पानी नहीं भरा जा सकता, इसीलिए वो अपने पास मौजूद चीज़ों से लोगों को बचाने जाते हैं। पूरे जंगल में आग फैल चुकी होती है। वो उस रास्ते पर पहुंचकर वहाँ की आग को बुझा देते हैं और वो रास्ता क्लियर कर देते हैं। सभी वहाँ से निकलने लग जाते हैं। तभी विंड लिफ्टर को टावर से मैसेज मिलता है कि ब्रिज पर दो पुराने आरवीसी फंसे हुए हैं। ये सुनकर डस्टी उनके पास जाता है और उसे कहता है कि मैं वहाँ जाकर उन्हें बचा सकता हूँ, क्योंकि मैं ही वहाँ जल्दी पहुँच सकता हूँ। तो विंड लिफ्टर उसे कहता है कि तुम्हारे पोन्टूस में पानी नहीं है। तो डस्टी कहता है कि मैं नदी से पानी भर लूँगा। तो विंड लिफ्टर उसे परमिशन दे देता है। डस्टी अपनी येलो स्पीड में उस तरफ़ निकल जाता है, जहाँ वो ब्रिज पर उन दोनों को फंसा हुआ देखता है। वो नदी से अपने पोन्टूस में पानी भरने की कोशिश करता है, लेकिन हर जगह जले हुए पेड़ पड़े होते हैं, इससे वो हर बार इधर उधर टकरा जाता है। वहीं वो ब्रिज भी टूटने लगता है, जिससे वो दोनों आरवीसी वहाँ लटक जाते हैं। डस्टी को उन्हें बचाने का कोई रास्ता नज़र नहीं आता। तभी वहाँ ब्लेड आ जाता है। वो अपने हुक की मदद से उन दोनों गिरने से बचा लेता है, लेकिन अभी भी वो लटके हुए होते हैं। डस्टी भी अब उन्हें बचाने के लिए अपनी फुल स्पीड में उस झरने की तरफ़ जाता है और अपने पोन्टूस में पानी को लोड कर लेता है। फिर नीचे आकर वो उस ब्रिज की आग को बुझा देता है, जिससे वो दोनों आरवीसी ब्रिज गिरने से पहले वहाँ से निकल जाते हैं। ब्लेड भी डस्टी के काम से बहुत खुश होते हैं, लेकिन तभी डस्टी का इंजन ब्लास्ट कर जाता है, जिससे वो नीचे क्रैश हो जाता है। वहीं फिर हमें दिखाया जाता है कि अब जंगल की आग बुझ चुकी है और व्हील लिफ्टर डस्टी को लोड करके वापस लाता है, क्योंकि क्रैश होने की वजह से डस्टी की हालत काफ़ी खराब हो चुकी थी। गैराज पहुँचते ही मारू डस्टी को रिपेयर करने लगता है। पाँच दिनों में वो उसे पूरा रिपेयर कर देता है। डस्टी की भी आँख खुल जाती है। ये देखकर सब बहुत खुश होते हैं। तभी वहाँ जेमर और पुलास्की आते हैं। जेमर अब वहाँ का नया अधीक्षक बन गया था, क्योंकि केट ने अपने लोच को बचाने के लिए पानी बंद कर दिया था, इसीलिए उच्च अधिकारियों ने उसे नौकरी से निकाल दिया था। डस्टी बहुत सैड होता है, क्योंकि अब उसका गियर बॉक्स पूरी तरीके से खराब हो चुका था। तभी मारू से बताता है कि मैंने तुम्हारे गियर बॉक्स को पूरी तरीके से सही कर दिया, क्योंकि मैंने पूरी तरीके से उसे चेंज कर दिया है और ये नए से काफ़ी बेहतर है। इससे वो बहुत खुश होता है और अब ब्लेड भी उसे सर्टिफाइड कर देता है, जिससे अब डस्टी एक ऑफिशियल फायर फाइटर बन जाता है। सभी इससे काफ़ी खुश होते हैं। वहीं फिर हमें दिखाया जाता है कि टीएम ऑफिसर प्रोपास जंक्शन को वापस से खोल देता है, क्योंकि अब मेडे भी पूरी तरीके से नए हो चुके थे। सभी इससे काफ़ी खुश होते हैं। तभी चक डस्टी के पास आता है और उसे कहता है कि मैं अब ऑफिशियल कौन कर्नल बन चुका हूँ। फिर वो सभी धूमधाम से कौन फेस्टिवल मनाते हैं, जहाँ सारे फायर फाइटर भी अपने स्टंट दिखाते हैं और अब डस्टी भी फुल स्पीड के साथ उड़ पा रहा था। इससे सभी काफ़ी खुश होते हैं और यहीं पर ये मूवी एंड हो जाती है। और गाइस अगर आप ऐसी और वीडियोस देखना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक्स पर क्लिक करके वॉच कर सकते हैं। और वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आपका तहे दिल से शुक्रिया। Thanks for watching.